आप सब का स्वागत है हमारी यूट्यूब चनल शाय मिस्रा में आज हम बनाने जा रहे हैं पालेजी से बेलबेट केक तो चलिए देखते हैं कि क्या करना है यह हमने सारे पालेजी बिस्किट खोल लिए हैं दो दो रुपए वाले हैं तो इसमें हमने 10 पैकट ले लिए थे औ पाउडर आप इससे चान कर भी ले सकते हैं देख लें इसमें गाठे ना हो और यह देखिए अब हम पेस्ट बनाते हैं उससे पहले हम अपनी कढाई को रख देते हैं प्री हीट होने के लिए यह देखिए इस तरह का ले लेंगे एक स्टैंड तो या इस तरह का स्टैंड अगर यह स्टैंड नहीं है आपके पास तो आप एक कटोरी भी ले सकते हैं जिससे हम रख करके बेक कर लेंगे तो यह देखिए इस तरह से हमने रख दिया है अपना स्टैंड और इसको हम कवर करेंगे एक ढकन से जिससे कि यह प्री हीट हो जाएगा दस मिनट के लिए तो फाइंड बिल्कुल लिक्विट हमें रिवन कंसेंटेंसी का गोल बना लेना है थोड़ा थोड़ा करके दूद आट करेंगे जिससे कि गाठे भी ना पड़े इसलिए हमने बोला था कि बिस्किट के जो चूरे को है उसे चान कर लेने जिससे कि गाठे इसमें गाठे ना हो अच्छा सा स्मूथ बैटर बनकर तैयार हो जाए तो यह देखे इस तरह से रिवन कंसेंटेंसी का बन चुका है इसमें अब हम डालेंगे रेड फूट कलर क्योंकि रेड बिल्वेट बनाना केक रेड बिल्वेट का केक बनाना है तो यह वनिला एसिट आपके पास नहीं है फूट कलर एड कर सकते हैं तो यह देखे इस तरह से हो गया है तो आप चलिए और आगे काम करने से पहले हम अपनी काटोरियां ले रहते हैं जिलको कर लेते हैं ग्रीश और से आप इसमें न्यूटरल आप इसमें कोई भी और लगा सकते हैं बड़ हाई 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 स्मेल का अब लगा सकते हैं घी का भी यूज कर सकते हैं तो यह देखिए अब हमने नहीं लिया है एक सैसे इनो फूट सॉल्ट उसको हमें एट किया हुआ है और इसके ऊपर थोड़ा सा दूर डाल दिया है जिसकी वज़से यह एक्टिवेट हो जाएगा और इसे हम जंटली हलके हा ऑघुता तो ओंग कर लेंगे फिल कर लियों को इस तरह से तो इसे फिल कर लिया है देखिए आप हम कर एंगे टैप जिससे किसमें जो ऐ brow बेवल गार है वह निल जाए टैप कर देंगे इसको इस तरह से और फिर अपना बेक करने के लिए रख देंगे 20 मिनट के लिए गाइस 15 मिनट के बाद हम इसको चेक भी कर लेंगे एक बार कि हमारा इसकी यह पूरी तरह से कुख हो गया है या नहीं अगर नहीं होता है कुख तो आप 5 मिनट के लिए और छोड़ दें तो यह देख सकते हैं आराम से यह कुख होगा अफ्लेम को हमेंसा धीमा ही रखें बहुत तेज हाई फ्लेम पर रखेंगे तो इसलिए हम धीमी फ्लेम पर पकाएंगे तो यह देखिए गाई हमारा अच्छे से कुख हो चुका है 15 मिनट पर हमने देख लिया था तब थोड़ा सा कम था कुख होना इसलिए हमने पांच मिनट और रख लिया तो यह अच्छे से कुख हो गया है देखिए नाइफ डालेंगे इसके अंदर और इसको अब हम चेक करेंगे तो यह देखिए बिलकुल क्लीन नाइफ निकली है तो इसका मतलब हमारा के रैडी हो चुका है और इसे ह हम पांच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे इसके इस पर और देखिए नाम ने ओयल कोई यूज किया हुआ है इसके अंदर ना कोई चीज देखिए कि इतने अच्छे से थोड़े से ही चीजों से बन कर तया रहे है हमारा के यह देखिए हलका सा टैप करने पर ही निकल अच्छा हम आपको दिखा दें आराम से कि सारे देखिए हलका सा टैप किया कोई कोई केक तो ऐसा भी है कि इसको में ट्यक भी नहीं है तो यह देख सकते हैं सारे के कर दोठेющकों को कि हमने और हम दिखाते है 살か एंगए एक चीजो और गाई अगर आपके पास नहीं है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है तो यह देखिए इसका स्पंज देख सकते हैं इसकी जाली देख सकते हैं कितना यम्मी लग रहा है देखने पर ही तो अब हम क्या करेंगे लेंगे अपना knife और इसे बीश से cut करेंगे इसतरह से cut करने पर भी पता अपनी मलाई को और इसी से हम करेंगे डेकरेट तो इससे हमारा मौश्ट भी हो जाएगा किक और अच्छे से डेकरेट भी हो जाएगा एक बात और गाइस हमने बिस्कुट से बनाया इसलिए हमने चीनी का एड नहीं किया है आपको अधिक मीठाक पसंद है तो आप जिसमें 2- तीन स्पून चीनी भी एड कर सकते हैं तो यह देखिए इसी तरह से हम दूसरा भी कर लेंगे डेकरेट हो गया है अब यह देखिए यह हमने बिना कट किये हुए हमको अगर आपको कटरने का मन नहीं है तो आप ऐसे ही ड्राइफ रूट वगरा से डेकरेट कर सकते हैं तो जो यह थोड़ा बहुत निकलेगा इसको ही हम इस पर डाल कर देखिए यह देखिए सजा दिया है केक को तो अगर बिप क्रीम नहीं है तो आप इस तरह से भी सजा करके बच्चों को खुस कर सकते हैं और अगर हमारी एक बात और यह बहुत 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 अच्छा इस होने वाले हैं कोई भी ओकेजन हो बर्थडे हो मेरीज इनिवर्स्टी हो आप फटा पट बनाईए यह के 10-20 मिनट में बन करते हैं 20-15 मिनट में तयार हो जाता है तो यह देखिए अगर हमारी यह पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर मिलते हैं नेक्ट दे सर्थ